नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindusthan और मैं हूं आपके साथ पारिजात। काम की बातों में आपका स्वागत है। DharmGanga, धर्म हमारे जीवन का एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है, क्योंकि धर्म हिंदू सनातन संस्कृति में जीवन शैली को कहा गया है। DharmGanga में आज हम बताएंगे जो बहुत काम की बात है आपके लिए, एक छोटी सी प्यारी सी चौपाई जो आपकी ज़िंदगी में आपको बहुत लाभ देने वाली है। श्री हनुमान जी जब माता सीता के अन्वेषण के लिए लंका में प्रवेश करने वाले थे, उन्होंने एक बहुत सुंदर छोटी सी चौपाई उनके लिए लिखी थी रामचरितमानस के सुंदरकांड में गोस्वामी तुलसीदास जी ने। प्रबिसी नगर कीजे सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। अगर आपको राम से प्रेम है, अगर आपको रामचरितमानस से प्रेम है, अगर आपको हनुमान जी से प्रेम है, उनके प्रति भक्ति है, अगर आपको सनातन संस्कृति पर विश्वास है, अगर आप आस्तिक हैं, तो आप एक बार ज़रूर, एक बार अनिवार्य रूप से आजमा के देखिए, एक बार व्यवहार में ला के देखिए, आपका कार्य सिद्ध होगा। कभी भी किसी भी महत्वपूर्ण कार्य के लिए आप प्रस्थान करें या प्रवेश करने वाले हो, उस, उस, उस बिंदु पर, उस स्थान पर, उस विशेष भवन में जहाँ पे आपका कार्य सिद्ध होना है, तो उसके पहले आप अपने मन में स्मरण करें ये सुंदर सी चौपाई, प्रगबिसी नगर कीजे सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। कौशलपुर राजा कौन है? राम जी है। राम जी का नाम हरि अनंत, हरि कथा अनंता महान है। राम जी का शब्द ध्वनि विज्ञान के अंतर्गत इस शब्द में बहुत शक्ति है। प्रबिसी नगर, हनुमान जी जब नगर में प्रवेश कर रहे थे, कौन से नगर में? लंका नगरी में, विश्व का महानतम खलनायक रावण जहां रहता था, उसकी नगरी में एक छोटा सा वानर जिसे अपनी शक्ति का बोध नहीं था, वो अपनी माता सीता के लिए, उनके अन्वेषण के लिए, उनको खोजने के लिए आदेश का पालन करते हुए, राम जी का मन में स्मरण करते हुए वहाँ प्रवेश करते हैं। वो है श्री हनुमान जी। बहुत मृदुल है, बहुत नम्र है, बहुत सौम्य है, महाशक्तिशाली वज्रांग बली कहलाते हैं वो। तो प्रवेशी नगर कीजिए सब काजा, कीजिए सारा कार्य, अपना सारा कार्य संपन्न कीजिए। हृदय राखी कौशलपुर राजा, अपने हृदय में राम जी को धारण करके राम जी का स्मरण करिए, वो आपके हृदय में धारण हो जाएंगे। बस फिर आप जाइए, मस्त होकर के अपना कार्य कीजिए, आपका कार्य सिद्ध होगा। ये बात आपको पता है तो बहुत अच्छी बात, नहीं पता है तो आजमा के देख लीजिए। मेरा कर्तव्य है कि Radio Hindusthan में जो थोड़ा बहुत जीवन का ज्ञान, मुझे धर्म का ज्ञान मिला है, आपके साथ साझा करूं। और बहुत धन्यवाद, आप सुनते हैं Radio Hindusthan, करते रहिए काम और सुनते रहिए Radio Hindusthan. हमेशा हमेशा हम रहेंगे आपके साथ। अभी दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे आपसे अगली बार। नमस्कार।